कि बिस्मिल्लाइबरहमाइबरहीम मैं हूं मुहमाद आसिफ उनलस कपीटर अकैडमी से आज से हम यूट्यूब पे एक नहीं सीरीज शुरू करने जा रहे हैं MS Office के नाम से Microsoft Office जो है वो हमारे रोजमरा जितकी में काफी जादा ये एप सिस्क्मार होने वाली है उसमें Word है, Excel है, PowerPoint है हमारे विल्जी एरिया में और इतने बैकवर्ड एरिया हैं वहाँ पे दिखा है कि बच्चों को बिल्कुल भी बेसिक नॉलेज भी नहीं है बच्चों को क्या स्कूल के प्रिंसिपल्स हैं पेपर बनाने के लिए वो मुक्तलिफ दुकानों पे कंपोसिंग करवाने जा रहे हैं हलांकि ये एक बेसिक सा नॉलेज है हर बंदे की जुरूरत है कम्प्यूटर लिट्रेसी के अंदर जो है ये बेसिक होना चाहिए कि ओफिस मेंटमेंट का काम बंदे को होना चाहिए इसमें हम वर्ड एक्सल और पावरपाइट की एक मकमल सीरिस देंगे और उसाजात असाइनमेंट दिया करेंगे आपने वो काम करके दिखाना है और बिलकुल बेसिक लेवल के ओपर ठीक है तो बिला तखीर आज सी हम काम स्टार्ट करते हैं आपने 10-15 मिंट की ये विडियो देखनी है उसके ओपर प्रेक्टिकल करना है ठीक है ज्यादा सिरफ 10 मिनट रोज रोज के 10 मिनट 15 मिनट और आप एक्सपर्ट आपको एक्सपर्ट बना देंगे हम इन्शाला तला आफिस में मुख्लिफ काम करने के तो आज शुरू करते हैं हम एमेस वर्ड को तो एमेस वर्ड में ये मैंने ओपन किया हुआ है ये प्रोग्राम तो सबसे पहले इसकी जो टूल्स है मुख्लिफ उनके नाम प्रफेशनल लोगों को भी आने चाहिए ठीक है फार एक्जेंपल जब हम वर्ड ओपन करते हैं तो ये इस तरह से दिखाई द प्रफेशनल लेता है सबसे उपर जो आपको रेड कलर की पटी सी नजर आ रही है जिसमें मिनिमाईज बटन होता है मैं आपको आफिस दिखाता हूं दुबारा से ये मिनिमाईज बटन है और ये पूरी पटी को जहां पर डॉकुमेंट का नाम होता है जब हम फाइल सेफ क अबे हमें मैनियु हो कि ये मैने नाम लिख दी है एक पिक्चर के उपर जो नीचे पती है उसको स्टेटिस बार कहते हैं कर्सर स्कूरॉ बॉहार कर सरे, आपने जब कोई भी बता प्रफेशनल लें इंटर्व्यू देता है, तो आपको अगर हो कहता है कि स्क्रोलिंग करें, ठीक है, आपका जो माऊस होता है, माऊस बटन, उसमें भी बकहता, एक लेफ्ट क्लिक होता है, और एक राइट क्लिक तो तर्म्यान में स् साइर वाली बार है जिसे हम आपके पास लैप्तौब है लेफ्ट क्लिक है राइट क्लिक है यह भी याद रखना होगे जब मुखलिफ चीज़ों के लिए बोलेंगे जब क्लिक का लफज बोला जाता है तो मौझ की लेफ्ट क्लिक ठीक है और अगर आपके पास लैप्टॉप है तो आपको पता है जो है वो टच पैड इस्तमाल होता तो टच पैड में जो है यह आपको बता है दो बटन्स होते हैं यह नजर आ रहे हैं आपको तो इदर वाले बटन को जो लेफ्ट क्लिक है और राइट साइड वाले को राइट क्लिक के लिए इसमाल करते हैं और यह मुवमेंट होती है पॉइंटर की यह जो सर्फिस है इसको ह गरते हां अच्छा अब नाम याद करने के बाद बेशिक सा काम होता है आपको सबसे पहले टाइपिंग जो है ना वो आनी चाहिए तो टाइपिंग जो है वो करते हुए आपने क्या-क्या रखने है For example आप एक essay लिखने लगे हैं तो वो ऐसे लिखने से पहले नहीं आपने हैं तो हम माय बस जो भाई को आपने से लिख रहे हैं तो टैपिंग जो है वह आपने हर्वर्ड में एक वर्ड लिखने के बाद का सॐस juvenis को आपने लिए बसे जहां आप है कि मैं हम बहुत ही बिजनेग लबल पेडिव अगर चीज़ें आती हैं तो आप नेक्स जो है न अगली वीडियो देख सकते हैं लेकर इसमें भी हम आपको ऐसी चीज़ें बताएंगे जो पहले आपने नहीं की होंगी इंशालत तो टाइपिंग की अब नेक्स लाइन पे गए हमने लिखा आए हैव मैंने फ्रेंड्स ठीक है तो अब यहां पे अबने जब एक फिक्रा खतम करना है या कॉमा लगाना है तो आपने एक स्पेस देनी है फुल स्टॉप के बाद कॉमा के बाद सेमी कॉलन के बाद अपॉस्टॉप के बाद आपने कभी भी कुछ सेमल यूज़ करनी है तो उसके बाद एक स्पेस रोड देनी टीक है और अगर आप दखें लिखते हुए आप कुछ लिखते हैं। मैं फिक्रा लिक्रे हैं हैं बैस्ट और फ्रैंडs के Kaiser जो हैं वह आपसे हो जाते हैं. टीक है तो क्या होगा आपके M.S. वर्ड कुछ speaker newario आटोमेडिकली ठीक कर देता है कुछ स्पेल इसमें क्योंकि आटोकरेक्ट है वो भी आगे जाकर आप तो प्ताओंगा और कुछ स्पेल जैसे मैंने ये बॉए के स्पेल लिखे है तो इसमें नीचे रेड लाइन दे दी है रेड लाइन जो है ये आपको स्पेल जो है मिस्टेक देता है ग्रीन लाइन अगर आये कभी तो वो ग्रैमर की मिस्टेक देता है तो इसको बेसिकली ठीक करने के लिए आपने क्या प्रेस करना है आपने प्रेस करना है F7 जो ही आप F7 प्रेस करेंगे तो ये साइड पे किया एक box आजएगा आपका तो उसमें आपने spell को ठीक spell लेने हैं और उनको क्या करदेना है आपने चेंड करदेना है ठीक है तो आपके spelling जो है नो ठीक होता है लेकर कुछ नाम और स्पेल ऐसे होते हैं जिन जो के आपको ठीक भी होते हैं जैसे कोई भी नाम है हमने अनीस लिखा तो अब ये नाम जो है इसकी एरर नहीं आ रही ठीक है लेकर हम यहां पे कुछ भी खुरम लिखते हैं तो अब इस नाम में स्पेल की जो है ये सारे जो है ना डिशनरी में एडиль हैं लेकर ऐसा कोई नाम जो डिशनरी में एड ना हो for example हमने जमाल लिखा ऐसन लिखा तो अगर हम अगर हम कैपिटली वर्ड लिखते हैं तो वो नाम जो है वो उसकी डिशनरी में जो एड़ होते हैं वो उनकी बिल्कुल एर नहीं देता ठीक है लेकान अगर बिल्कुल आप ऐसा कोई नाम लिखेंगे जो उसकी डिशनी में नहीं है तो जैसे मैंने ये चंदर कोड लिख दिया है अब ये गाओं अभी सी ये तो इसकी डिशनी में नहीं है ठीक है अभी आप ये जो अनीस और और अब ये जो मैं लिख रहा हूँ ये मेरी ओफिसमी डिशनी में एड है लेकान अगर आप अपने टाइप करके देखेंगे ना इन नामों के नीचे रैड लाइन जो है वो आएगे तो आपने क्या करने है एफ सेम प्रेस करने है तो आपने उन नामों को एड कर देना है जैसे मैं ये साथ ही राइड साट पर लिखा हुआ है एड या नीचे उसके देखेंगे लेना है तो आपने उसको एड कर देना है अवावर्ल ऍंकि जो है वो नहीं आएगी एर्ल नहीं आएगा दा लाइन आएगी तो बिसी काम अपको पहले तो टाइपिंग अनी चाहिए लिखना आना चाहिए, टैपिंग के लिए मैंने एक आपको ट्रिक भी बिताता हूं, अच्छी टैपिंग करने के लिए एक फिक्रा है, आपको एक ब्राउन फॉक्स, ब्राउन फॉक्स, जाम्स ओवर दा, जाम्स ओवर दा लेजी टॉंग, तो ये आप रोज टाइप करें, दाज से पता लता हूं, आप देखें, जाम्स के स्पेलन गलत हूं है, क्या अपता है था मैंने, एक फिक्राउन फॉक्स, ये जो आपको एक, मैंने सेंटेंज बताया है, आप इसको रोज जो है ना वो टाइप करें, तो आपकी टाइपिंग स्पीड जो है ना वो बेतर हो क्यों क्यों क्योंकि इसमें ए से लेकर जी तक सारे अलफापेट्स मुझोड है, पहला काम हमारा टाइपिंग का हो गया, दूसरा स्पैल चेक है, जो हो आणी चाहिए, आसकी जोड़ी हो, नमबर त्री, अब जो फाइल आप बना रहे हो जाहर है, इसको आपने सेव करने है जो भी आपने काम करने है, उसको सेव करने के लिए फाइल में जाएं और इसको सेव करते हैं, क्योंकि हमें पर्मानेंट सेव करना है, कि सुट रेम में काम हो रहा है, वो आलसी होती है, लाइट ओफ हो जाए, या आप बंद कर देते हो बलती से तो वो डैटा जाया हो पर पसल में जाएं और ब्राउज करें, आप जिस लोकेशन पर सेव करना चाहिएं जाद रहे हैं, अब जहाँ पर सेव कर रहोगा यए अप डाकूमेंट में सेव कर लें, यहां से लोकेशन ले ले, डैस्टाप एक बाहर वाली लोकेशन है, आपकी डॉल डॉल की की लोक पर जहां पर इसको सेव करना चाहते हैं, इसका नाम उसने फुद सगेस्ट किया, मैं बेस्ट फ्रेंड, आप कोई भी नाम रख सकते हैं, आपने वो नाम सगेस्ट करके उसको सेव कर देदा, इसी तरह से फाइल को क्लोज करने, तो आप यह अभी फाइल सेव हो चुकिया है, तो फाइल में जाकर आप इस फाइल को क्लोज करते हैं तो यह फाइल क्लोज हो जाती है हम रिसेंट में जाकर दुबारा से इस फाइल को लेना चाहते हैं तो यह देखें रिसेंट में पढ़ी हुई है यह फाइल में जाकर हम उसकी लोकेशन से उपन कर सकते हैं यह फाइल ज यहां पे आप आजकल इसकी फाइल को ओपन और न्यू करने के लिए शॉर्टकट कीज यूज करते हैं तो मैं चाहरा हूँ कि आपको थोड़ी शॉर्टकट कीज का भी पता चल जाएं यह देखें यह बेसिक सी आज साथ शॉर्टकट कीज हैं आप सेवन मैंने बताई अभी स्पेल गरेमर के लिए अब सेव करने के लिए आपने अइंदा से याद का लेनी है साथ साथ कंट्रोल स प्रेस करें CTRL बटन बना हुआ है की पोड़ की उपर ठीक है वो प्रेस करें साथ स्प्रेस करें मलगर करना है साथ अपर व करने है फ़िए और फैसं तो फाइल से और लेनी हैं तो कट्रोल रहें करें यह देखें मेरे नियुव पएज आए टेकं पेसर स्कॉत करने हैं उसको स्तोर क्ट्रोल डव्यू क्लोज कर दें ओपन करने हैं क्ट्रोल को करें या पर शॉटकर की जुरूर एक को इस्तमाल करके देखने हैं और जब प्रिंट निकालना है तो कंट्रोल पी यूज करेंगे ठीक है यह सिंपल सी साथ शॉटकर की दें अच्छा एक और चीज़ है सेव अब एक बंदा चाहता है कि मैंने यही फाईल एक फाईल यह माइ बेस्ट फ्रेंड मजमून लिखा एहमद ने अब एक बंदा कहा रहा है कि मैंने भी लिखना है तो उसका नाम अली है तो वह भी उसमें थोड़ी बहुत चेंज़िस करके एकात कोई नाम चेंज करना है या कर सकते हैं यानि कि उसका नाम भी रहेगा अब मैं इसका एहमद फाइल या कोई और नाम लिखे देता हूं तो हम उसी फाइल को एक नए नाम से महफूज कर सकते हैं पहली फाइल भी मुझूद रहेगी और नए फाइल भी जो है वो से वैसे हो जाएगी सेव करने से डेटा उसी फाइल में रहता है लेकर से वैसे उसकी एक न्यू डुप्लिकेट नए नाम से फाइल जो है वो मैफूज हो जाती है ओके जी तो आज की वीडियो वाइंड आप करने की तरफ चाहते हैं हमने क्या क्या सीखा है हमने एक तो इसमें आपको टैपिंग करनी आनी चाहिए और इसका इंट्रोड़क्शन थोड़ा सा पता होना चाहिए तो कि आप काम कर रहे हो इंटर्वियो में हो तो आपसे पु वर्ड को स्लेक्ट करना क्योंकि अगली वीडियो में हमने काफी काम करना है क्लिपोर और फॉर्ट्स वगारा मैंने सिखाने आपको तो आपको वर्ड को स्लेक्ट करना आना चाहिए स्लेक्ट करने के लिए आप माउस से क्लिक करेंगे माउस मैं दिखा चुका हूँ पहले क क्लिक का बटन दबा कर रखने हैं और इसको ड्रैक कर दें तो यह जब ब्लैक होजे तो समझे लें यह हमने इस वर्ड को स्लेक्ट कर लिए ठीक है मौस से स्लेक्ट कर सकते हैं टच पैड से स्लेक्ट कर सकते हैं टच पैड का बटन क्लिक करें और उस सर्फिस के उफर उसको ड यूज करें यूज करें राइट ऐरेओ चार रैयो किसे हैं डौबर उनलत अब타माश्ट तरफ को ए्रो है राइट और राइट साइड पर ये ये लेट साइड पे ठीक है और आज का ट्रीक ट्रीक now one trick में क्या है कि आप दो कभी select करते हो अगर आपको खहा जाए कि center से select करो जैसे best to many ऐसे center से दर्म्यान से select करो तो ये अगर हम select करें मुकंब select होता है ठीक है इसके लिए इस trick के लिए आपने क्या करने है सबसे पहले आप keyboard से auth का button press करने और प्रेस करके साथ ही आपने स्लेक्ट करते हैं तो ये देखें इसेंटर में कहीं से भी सेंटर में स्लेक्ट कर सकते हैं तो आज हमने कुछ इंफ्रमेटिव चीज़र सीकhी और पहलत ट्रिक पी outro कुछ diamor इसी द्रह से हम आपको साथ साथ आपने रोज 10-15 मिन निकालें, आफिस सेखें, बहुत जरूरी है और असाइनमेंट, जो मैंने साथ आपको अपलोड करूँगा, वो फाइल आपने साथ डॉलोड कर दी है, वैसे देखकर आपने एक असाइनमेंट ना नहीं है असाइनमेंट में कोई प्रॉब्लम होगी, तो आप हम से राफ़ा करेंगे, वाटसेप नमबर भी देंगे आपको, इन्शाला आपके मुकमल गाइड करेंगे, आपकी सारी हेल्प करेंगे, लेकर शर्त ही है कि आप स्टार्ट जरोग करें, ठीक है जी, ओके, अल्ला हाफिज अजय होगी, जीक होगी, बाइस